defence expo में हर कदम पर मेक इन इंडिया की झलक देखने के लिए मिल रही है और इस समय हम खड़े हैं HAL के तैयार Light utility helicopter के सामने। इस हेलीकॉप्टर दौरान आईओसी मिलने की पूरी उम्मीद है। कल सात तारीख है जब इसको आईओसी मिल सकती है और आप देख सकते हैं कितना आकर्षक है ये हेलीकॉप्टर। मल्टीपर्पज़ है, इसको सेना भी इस्तेमाल कर सकती है, लड़ाई के समय रेस्क्यू में इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके अलावा एयर एम्बुलेंस के तौर पर वीआईपीज़ के लिए कई इसके जो इस्तेमाल है कई तरह से इसे किया जा सकता है। और इस समय हमारे साथ में मोहम्मद अफजल कुरैशी साहब मौजूद हैं जो इस लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर के चीफ डिज़ाइनर भी हैं। हम सीधे उन्हीं से बात करेंगे और जानेंगे इस एलयूएच की खूबियों के बारे में। सर, स्वागत है आपका। नमस्कार
नमस्कार, मैं अफजल कुरैशी हूँ, HAL से हूँ जी।
सर, आपसे जानना चाहेंगे जो एलयूएच तैयार किया HAL ने, इसके बारे में बताएं क्या खास है इसमें, कैसे बाकी सबसे अलग है।
ये जो एल यू एच है, ये जो फ़िलहाल एक 45 इयर्स से चीतक चीता जो चल रहा है उसका रिप्लेसमेंट हो रहा है। और इसकी खुसूसियत ये है कि इसमें जो जितने भी एडवांस सिस्टम हैं वो पूरे इसमें शामिल किए गए हुए हैं। और कंपेयरिंग टू चीता चेतक ये बहुत एडवांस है और इसकी यूटिलिटी है, छः पैसेंजर ले जा सकते हैं और चार वीआईपी वर्जन है। अब फ़िलहाल आप देखेंगे कि इसमें वीआईपी वर्जन है, इसमें एक्सक्लूसिव चार सीट हैं, उसके साथ
वो एक बार दिखाएं इसकी झलक और इसके बारे में साथ साथ बताएं।
चलिए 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 अंदर ऐसे ही चलते हैं। और वो जो हेलीकॉप्टर है एकदम हंड्रेड परसेंट रिलायबिलिटी है। इसकी रिलायबिलिटी जब महसूस हुई कि जब हम लोग बेंगलुरु से ले ले गए थे सत्तर हज़ार किलोमीटर सत्रह दिन बिना किसी प्रॉब्लम के ले गए थे। And this is a fantastic machine which has proved that reliability. Even for this Def Expo, we have flown two helicopters with three designers all the way from Bangalore to Lucknow, and one is being uh, displayed during the flying display, one VIP version is being displayed in the static display. Uh, right now we'll be entering into the cabin of that uh, VIP version. Maybe you can have a look of that. Uh,
तो अब हम लोग इस लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर के अंदर चल रहे हैं कुरैशी साहब के साथ में, जो डिज़ाइनर हैं इसके, और जानेंगे उनसे क्या खास है। काफ़ी कंफर्टेबल सीट्स हैं, वीआईपी वर्जन है ये, आराम से हैंडरेस्ट है, आप आराम से बैठ सकते हैं। सर, काफ़ी अच्छी सीट्स हैं, काफ़ी आरामदेह भी लग रहा है ये।
हाँ जी हाँ, फ़िलहाल अगर आप किसी हेलीकॉप्टर से कंपेयर करेंगे, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड से बनाया गया हुआ है। इसमें एंटरटेनमेंट के लिए टीवी भी लगा हुआ है, इस साइड में आपका कंसोल भी है जिसमें आप कोल्ड ड्रिंक्स रख सकते हैं वगैरह, आपका छोटा सा बैगेज रख सकते हैं। इनफैक्ट ये तो छः पैसेंजर के लिए बनाई गई है, फिर भी चार एक्सक्लूसिव वीआईपी के लिए बनाया गया है। और ये वीआईपी वर्जन सिविल मार्केट के लिए है और हमारे लिए सिविल मार्केट का एक अंदाज़ा है छह सौ से ज़्यादा इसका मार्केट मिल सकता है।
सर, इसका जो इनिशियल क्लियरेंस होना है, जो आईओसी है, उसकी क्या अभी एक्सपेक्टेड डेट्स हैं, कब तक मिल सकता है?
कल सात तारीख को इसका आईओसी मिलेगा।
इंडियन एयरफोर्स के इसके बाद उसके बाद ए ओ एन क्रिएट किया जाएगा। उसके बाद जब ऑर्डर प्लेस किए जाएंगे तो हमने मैन्युफैक्चर शुरू करेंगे। हमारे पास HAL में 30 हेलीकॉप्टर्स पर ईयर मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए शक्ति है और हमारा प्लान है। अगर डिमांड ज़्यादा आ गया तो हमारे पास एमएसएमई को साथ लेकर 60 पर ईयर बनाने का प्लान भी है।
तो उम्मीद कर सकते हैं इसी साल से इसका प्रोडक्शन शुरू हो जाएगा।
प्रोडक्शन 2021 के बाद शुरू होगा, इस साल तो शुरू नहीं होगा, ट्वेंटी ट्वेंटी वन में शुरू होगा।
तो हमने देखा इस हेलीकॉप्टर को अंदर से। आगे चलते हैं, जो इसका कंट्रोल पैनल है, जो कॉकपिट एरिया है, उसको भी हम देखेंगे। सर, हम चाहेंगे कॉकपिट में दिखाएं और बताएं बाकी हेलीकॉप्टर से कैसे अलग है थोड़ा ये, और देखेंगे इसके बाद कि जो इसका कॉकपिट है जहां पर पायलट बैठेगा वो किस तरह से बाकी हेलीकॉप्टर से अलग है, क्या खास है इसके फीचर्स, क्योंकि सीटें काफ़ी आरामदायक है, हमने देखा लुक काफ़ी अच्छा है। सामने जहां पर पायलट बैठता है वहां एरिया खुल चुका है इस समय।
इसमें देखेंगे as usual with any other helicopter we have crash proof seats.
सर
इसके बाद जो लगा हुआ है S M F D three S M F D लगाया हुआ है। इसकी खुसूसियत ये है कि it is made in India by an Indian company and it has proved a exclusive thing. It is has got a touch screen which gives the entire control and movement of the helicopter.
Sir, जो आपने चीता चेतक के रिप्लेसमेंट की बात की थी, अगर हम उसकी बात करते हैं तो इसका जो पैनल है उससे कैसे अलग,
चीता चेतक का तो एकदम ओल्ड वाला है, उसमें पूरा एनालॉग का है, ये पूरा डिजिटल है और इसमें सिर्फ एक ही स्क्रीन में सब कुछ आ सकता है, उसमें नहीं है चीता चेतक में।
इससे किस तरह की सहूलियत रहेगी अगर बात की जाए पायलट के point of view?
Pilot point of view अगर आप इसमें देखेंगे तो पायलट का लोड कम हो जाता है। जो हम बोलते हैं ना पायलट का ध्यान जो कंट्रोल करना है, ये करना है, उसका थोड़ा लोड कम हो जाता है। चीतक चेतक में ज़्यादा होता है वो।
सीट्स के बारे में आप कुछ खास बता रहे थे, इसकी क्रैश प्रूफ आप कुछ बता रहे थे।
नहीं, ये तो like any other helicopter this is also crash proof seat है। इवन अगर क्रैश हो जाएगा तो भी सीट भी कुछ पायलट को कुछ नुकसान नहीं होगा।
अच्छा, अलग अलग यूटिलिटी, बहुत सारे इसके पर्पज़ हैं, कुछ खास चीज़ें जिसमें हम इसका इस्तेमाल कर सकते हो।
वन इज़ रिकॉनेसेंस कर सकते हैं, यानी कि आप इसको सर्किट बना के पूरा ये कर सकते हैं। उसके बाद हाई ऑल्टीट्यूड ऑपरेशंस में यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आप इसमें वेपन्स भी लगा सकते हैं, फिर एम्बुलेंस का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पैसेंजर्स का इस्तेमाल कर सकते हैं और फोटोग्राफी के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। तो यहाँ पर हमने जो इसके चीफ डिज़ाइनर हैं मिस्टर कुरैशी, उनसे बात की। उन्होंने बहुत ही बारीकी से इस लाइट यूटिलिटी हेलीकॉप्टर की हर ख़ास बात से रूबरू कराया। हमने देखा कितनी कंफर्टेबल सीट्स हैं, जो इसका कंट्रोल पैनल है कॉकपिट एरिया में वो आ, किस तरह से टच स्क्रीन में, और जो पहले एक मॉडल चला करता था एक लंबे समय से चीता चेतक, उसके रिप्लेसमेंट के रूप में इसको देखा जा रहा है और 2021 से इसका प्रोडक्शन भी HAL शुरू करने की तैयारी में है। कैमरा सहयोगी पंकज निगम के साथ शैलेश अरोरा, ABP Ganga, lucknow.